नौकरी तो ऐसे भी ले ले ही लिए, परीक्षा दे करके नई शिक्षा नियमावली में जो बनाए हैं नियोजित शिक्षक, क्या क्या होगा महत्व? बड़े भाई छोटे भाई फिर से चरवाहा विद्यालय का शुरुआत करेंगे। ये शिक्षकों का अपमान है और शिक्षा प्रणाली को पूरी तरह से ये खत्म करना चाहते हैं। ये आपातकाल की स्थिति लगा रहे हैं। कोई बोल नहीं सकता, कोई आंदोलन नहीं कर सकता। आंदोलन करेंगे तो तुम पर कार्रवाई करेंगे, नौकरी ले लेंगे। प्रेस मीडिया के लोग बोलेंगे तो उनको गिरफ्तार करके जेल भेज देंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अब जैसे नई शिक्षक नियमावली को लेकर लगातार शिक्षक संघ है जो प्रदर्शन कर रहे हैं और वहीं बात करें तो आज गर्दनी बाग में धरना पर बैठ गए हैं। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं नेता विरोधी दल vijay sinha. सर, नई शिक्षक नियमावली को लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं शिक्षक संघ, लेकिन सरकार ने एक फरमान भी जारी कर दिया कि अगर आप लोग प्रदर्शन करिएगा तो आप लोग को नौकरी भी चला जाएगा। इसको आप कैसे देख रहे हैं और शिक्षक और नया नियमावली को कैसे देख रहे हैं?
अरे नौकरी तो ऐसे भी ले ले ही लिए, परीक्षा दे करके नई शिक्षा नियमावली में जो बनाए हैं नियोजित शिक्षक, क्या क्या होगा महत्व? C T E T, B T E T और जो बच गए शेष वो चचा भतीजावाद के शिकार होंगे और बाद में नियुक्ति घोटाला में पैसे की उगाही का भेंट चढ़ जाएंगे। खेल कर रहे हैं, पूरी शिक्षा व्यवस्था को नष्ट भ्रष्ट कर रहे हैं। ये बड़े भाई छोटे भाई फिर से चरवाहा विद्यालय का शुरुआत करेंगे। ये शिक्षकों का अपमान है और शिक्षा प्रणाली को पूरी तरह से ये खत्म करना चाहते हैं। लेकिन ये सरकार जब जाएगी तो इनका कानून नहीं चलेगा। शिक्षकों पर हो रहे अत्याचार की समीक्षा करेगी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो, और उसको न्याय देगी। शिक्षकों के साथ इस तरह से अपमान और बिहार के अंदर खुल करके ये आपातकाल की स्थिति लगा रहे हैं। कोई बोल नहीं सकता, कोई आंदोलन नहीं कर सकता। आंदोलन करेंगे तो तुम पर कार्रवाई करेंगे, नौकरी ले लेंगे। प्रेस मीडिया के लोग बोलेंगे तो उनको गिरफ्तार करके जेल भेज देंगे। बिहार के अंदर अघोषित आपातकाल के विरोध में भारतीय जनता पार्टी खुल करके सड़क से सदन तक लड़ेगी।
क्या सर, शिक्षक के साथ आप लोग हैं साथ में हैं, क्योंकि आयोग तो अब तैयार भी हो गई एग्जाम लेने के लिए, तो अब क्या कुछ करें?
हम तो शिक्षक के साथ शुरू से हैं भारतीय जनता पार्टी हमेशा विधानसभा अध्यक्ष के नाते भी हम लोग उस समय भी बार बार कह रहे थे कि शिक्षा, सुरक्षा और स्वास्थ्य के साथ कोई खिलवाड़ और मजाक नहीं होनी चाहिए। मुख्यमंत्री जी, ये तीनों विभाग आपके जिम्मे था और आप इस सुरक्षा और शिक्षा शुरू से बड़े भाई और छोटे भाई के जिम्मे ये व्यवस्था रही है। लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह से ध्वस्त है और शिक्षा व्यवस्था पूरी तरह से पस्त है, कोई सुनने वाला नहीं है। स्वास्थ्य विभाग में कुछ सुधार किया गया था, उसको भी आप उगाही का एक केंद्र बना करके अस्वस्थ कर रहे हैं। ये पूरी तरह से अराजकता का वातावरण बना रहे हैं।
लेकिन शिक्षा मंत्री कहते हैं कि शिक्षक हैं जो एग्जाम से क्यों डर रहे हैं, वो तो पढ़ा ही रहे थे, तो सिर्फ एग्जाम देने से क्यों डर रहे हैं वो लोग?
शिक्षा मंत्री जी का पहले एग्जामिनेशन ले लीजिए, प्रोफेसर है ना, एग्जामिनेशन वो दे दें और साबित कर दें कि मैं उस पद के योग्य हूं। क्या क्या इनके बारे में सूचना और खबर आती है उसको निराधार बता दें। जो शिक्षक आज बरसों से पढ़ा रहा है, अब उसका आप एग्जामिनेशन लेंगे, बार बार एग्जामिनेशन लेंगे। आप क्या खेल खेलना चाहते हैं लोग समझ रहा है। परीक्षा देना और पढ़ाना दोनों का पैटर्न अलग होता है, और परीक्षा लेना है तो उसकी पूरी तैयारी कराते, फिर उसको इस 10 साल, 12 साल, 15 साल से नियोजित शिक्षक के रूप में आप काम क्यों करा रहे थे? जब 15 साल तक यो योग्य नहीं है तो आपका वो परीक्षा जो ऑनलाइन परीक्षा के माध्यम से पूरी तरह से धांधली और सेंटर बिकता है, इन सबको फेल कर देंगे और अपने चचा भतीजावाद के भाषा को आप उसको ले आएंगे। बीपीएससी के अंदर क्या हो रहा था? उस संवैधानिक संस्था, उस आयोग को आपने किस तरह से कलंकित किया है, लोग नहीं जानता है क्या? बीपीएससी के भ्रष्ट पदाधिकारी किस तरह से खेल खेले हैं, लोगों को विश्वास है उस पर कि वो न्याय मिल पाएगा? शिक्षक परीक्षा देंगे और इसको फेल नहीं करेंगे, इसकी कौन गारंटी लेगा?
क्या भारतीय जनता पार्टी शिक्षक संघ के साथ है और उनके हर एक मांग को साथ में लड़ेंगे?
मैं पूरी तरह से शिक्षकों के साथ हैं और ये भी वादा करते हैं, ये सत्ता के लिए पहले कैबिनेट में पहले कलम से 10 लाख नौकरी देने का झूठा वादा नहीं करते हैं, लेकिन शिक्षक का सम्मान शैक्षणिक वातावरण बिहार के अंदर बने और शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में बिहार के ज्ञान की धरती को फिर से सम्मान मिले, इसके लिए पूरी ताकत लगा देंगे।
चलिए, ये थे हमारे साथ नेता विरोधी दल vijay sinha. उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि हम लोग शिक्षक संघ के साथ हैं और शिक्षक की जो मांग है उनके साथ हम भी सरकार से लड़ेंगे। इस तमाम खबरों के News4Nation के साथ नमस्कार।